Welcome to new exam. आज है 16 July 2020 और 16 July 2020 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए, क्योंकि हम आपसे एक क्वेश्चन पूछेंगे, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, जिससे कि आपको डेली का करंट मिलता रहे। तो चलते हैं आज के Current Affairs पर। हाल ही में विश्व युवा कौशल दिवस कब मनाया गया? तो ये कब मनाया गया? ये मनाया गया 15 जुलाई को। विश्व युवा कौशल दिवस 15 जुलाई को मनाया गया। और इस दिन का उद्देश्य इस महत्व के बारे में जागरूकता फैलाना है कि तकनीकी और व्यावसायिक शिक्षा, प्रशिक्षण और नए कौशल का विकास हमारे जीवन में निहित है और स्थानीय और वैश्विक अर्थव्यवस्थाओं दोनों के लिए प्रासंगिक है। वर्ष 2020 के लिए विषय वस्तु, जिसे बोलते हैं हम थीम भी बोलते हैं, तो इस बार इस वर्ष की जो थीम थी वो थी skills for a resilient youth. क्या? Skills skills for a resilient youth. तो हम आपको बता दें जितने भी इम्पोर्टेंट डे होते हैं और उनके जितनी भी थीम होती हैं तो उनको आप नोट करते जाइए, क्योंकि डे से ज़्यादा इम्पोर्टेंट अब थीम जिसे बोलते हैं विषय। तो इम्पोर्टेंट डे की बात है तो अभी तक जुलाई में जितने भी इम्पोर्टेंट डे मनाए गए उनका हम सीक्वेंस में रिवीजन करते हैं। तो एक जुलाई को मनाया गया था राष्ट्रीय डाक कर्मचारी दिवस, दो जुलाई को मनाया गया था विश्व खेल पत्रकार दिवस, चार जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस और छः जुलाई को विश्व जूनोसिस दिवस और सात जुलाई को विश्व चॉकलेट दिवस और ग्यारह जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस। और इस बार की विश्व जनसंख्या दिवस की जो थीम थी वो भी वो थी महामारी के बीच महिला और लड़कियों के स्वास्थ्य और अधिकारियों की रक्षा कैसे करें। और 12 जुलाई को मनाया गया था विश्व मलाला दिवस और 15 जुलाई को विश्व कौशल युवा दिवस। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर एक से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में भारतीय रेलवे में कितने किलोमीटर लंबी मालगाड़ी के संचालन का रिकॉर्ड बनाया? तो ये कितने किलोमीटर लंबी मालगाड़ी का बनाया? ये बनाया 2.8 यानी 2 किलोमीटर 800 मीटर। भारतीय रेलवे ने हाल ही में 2.8 किलोमीटर लंबी मालगाड़ी के परिचालन का रिकॉर्ड बनाया है। शेषनाग, क्या? शेषनाग एक ट्रेन है जो चार खाली बॉक्स बॉक्सन, क्या? बॉक्सन, बॉक्स या बॉक्सन रैंक को समामेलित करती है और विद्युत इंजनों के चार सेटों द्वारा संचालित है। यह भारतीय रेल पर चलने वाली अब तक की सबसे लंबी ट्रेन भी है। ट्रेन नागपुर और कोरबा के बीच संचालित होगी। कहाँ कहाँ होगी? नागपुर से कोरबा के बीच। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने एक टेलीविज़न आधारित शिक्षण कार्यक्रम शुरू किया है? तो ये किस राज्य के मुख्यमंत्री ने किया? ये किया है तमिलनाडु के मुख्यमंत्री ने। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एडापादी पलानीस्वामी ने दसवीं कक्षा, कौन सी कक्षा? दसवीं कक्षा के छात्रों के लिए एक टेलीविज़न आधारित शिक्षण कार्यक्रम शुरू किया है। कालवी टेलीविज़न चैनल शुरुआत में कार्य दिवसों के दौरान छात्रों के लिए ढाई घंटे, कितना? ढाई घंटे के शिक्षण कार्यक्रम का प्रसारण करेगा। इस कदम का उद्देश्य विद्यालयों के दोबारा खुलने तक छात्रों को वैकल्पिक तरीकों से अपनी पढ़ाई जारी रखने में मदद करना है। अब ये तमिलनाडु में कार्यक्रम शुरू किया गया है तो तमिलनाडु के बारे में जान लेते हैं। तमिलनाडु का जो गठन हुआ था वो हुआ था 26 जनवरी 1950 को। यहाँ की राजधानी है चेन्नई। मुख्यमंत्री हैं, हम आपको बता ही चुके हैं, एडापादी पलानीस्वामी। और यहाँ के जो राज्यपाल हैं वो है बनवारी लाल पुरोहित। यहाँ के जो मुख्य न्यायाधीश हैं हाईकोर्ट के वो है अमरेश्वर प्रताप शाही। यहाँ पर जो लोकसभा सीटें हैं वो है उनतालीस, राज्यसभा सीटें हैं अठारह और विधानसभा सीटें हैं दो सौ पैंतीस। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन से इतनी जानकारी मिलती है। और हम आपको बता दें तमिलनाडु का जो राज्य पशु है वो है नीलगिरी तहर और यहाँ का जो राजकीय पक्षी है वो है आम पन्ना कबूतर। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में किसे पोलैंड के राष्ट्रपति के रूप में चुना गया? तो ये किससे चुना गया? ये चुना गया आंद्रेजज डूडा को। किसे? आंद्रेजज डूडा को। तेरह July 2020 को घोषित परिणामों में पोलैंड के दक्षिणपंथी राष्ट्रपति आंद्रेजज डूडा ने दूसरे कार्यकाल में मामूली अंतर से जीत हासिल की। चुनाव में डूडा ने इक्यावन परसेंट, कितनी? इक्यावन परसेंट वोट हासिल किए। वार्सो मेयर रफाइल ट्राजाकोवस्की उनचास परसेंट के साथ पीछे रहे। 1990 में, कब? 1990 में नोबेल शांति पुरस्कार विजेता लेच वालसा के देश के लोकतांत्रिक रूप में निर्वाचित राष्ट्रपति बनने के बाद से डूडा 10 मिलियन, कितना? 10 मिलियन वोट पाने वाले देश के पहले राष्ट्रपति बने। तो यहाँ से एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि 10 मिलियन वोट से पाने वाले देश के पहले राष्ट्रपति बने। अब बात आती है पोलैंड की, तो पोलैंड के बारे में जान लेते हैं। पोलैंड की जो राजधानी है वो है वार्सा और यहाँ की जो मुद्रा है वो है पोलिश ज़्लॉटी और यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं वो है आंद्रेज डूडा, जो कि हाल ही में बने। और यहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं वो है माटूज मोराविकी। कौन? माटूज मोराविकी। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में झारखंड राज्य सरकार ने ट्रैफिक उल्लंघन कार्यकर्ताओं को डिजिटल भुगतान समाधान पेश करने के लिए किस बैंक के साथ समझौता किया है? तो ये किस बैंक के साथ किया है इन्होंने, राज्य सरकार ने, झारखंड ने? तो ये किया है H D F C bank के साथ। किसके साथ? H D F C bank के साथ। झारखंड सरकार ने यातायात उल्लंघनकर्ताओं को डिजिटल भुगतान समाधान की पेशकश करने के लिए H D F C bank के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। H D F C bank Jharkhand के परिवहन विभाग को डिजिटल भुगतान समाधान प्रदान करेगा। ट्रैफिक से जुड़ी पेनल्टी जमा करने के लिए ट्रैफिक पुलिस को P O S machine, P O S मशीनों से लैस किया जाएगा। ट्रैफिक नियमों के चूककर्ता H D F C bank की ऑनलाइन भुगतान सुविधा के माध्यम से जुर्माना भी अदा कर सकते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच से इतनी जानकारी तो मिलती है। अब बात आती है H D F C bank, क्योंकि H D F C bank के साथ इन्होंने समझौता किया है तो H D F C bank के बारे में जान लेते हैं। एच डी एफ सी का फुल फॉर्म है वो है housing development, housing development finance corporation. इसकी स्थापना हुई थी वो हुई थी अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे में। H D F C bank के संस्थापक हैं वो है विभू वर्गीज। यहाँ का जो मुख्यालय है H D F C bank का वो है मुंबई। और यहाँ के जो चेयरमैन हैं वो है सी एम वासुदेव। यहाँ के जो प्रबंध निदेशक हैं वो है आदित्य पुरी। किसके? H D F C bank के। और हम आपको बता दें झारखंड की बात है तो झारखंड में जो प्रज्ञाम, कौन सा प्रज्ञाम ऐप, कोरोना और साहित्य ऐप लॉन्च हुआ था। और नीलांबर पीताम्बर जल समृद्धि योजना भी झारखंड में चल रही है। और बिरसा रहित हरित ग्राम योजना भी यहाँ चल रही है। सोहराई और कोहबर यहाँ पे जीआई टैग मिला इनको। और दूरदर्शन के साथ मिलकर स्कूल क्लास आर्ट, क्या स्कूल क्लास आर्ट भी यहाँ पर चल रहा है। और झारखंड के बारे में और जानें तो झारखंड का जो गठन हुआ था वो हुआ था पंद्रह नवंबर दो हज़ार को। यहाँ की राजधानी है रांची। मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन। यहाँ के जो राज्यपाल हैं वो है द्रौपदी मुर्मू।
और झारखंड के जो मुख्य न्यायाधीश हाई कोर्ट के वो है डॉक्टर रवि रंजन। यहाँ पर लोकसभा सीटें हैं चौदह, राज्यसभा सीटें हैं छः और यहाँ पर जिलों की संख्या जो है वो है चौबीस और यहाँ पर जो विधानसभा सीटें हैं वो है एट्टी टू यानी बयासी। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में किस कंपनी के बोर्ड ने सुब्रमण्यम शर्मा को कार्यकारी निदेशक के रूप में शामिल करने का निर्णय लिया है? तो ये किस कंपनी ने किया है? ये किया है लार्सन एंड टर्बो ने। किसने? लार्सन एंड टर्बो ने ये निर्णय लिया है। पुलिस को पीओएस मशीनों से लैस किया जाएगा। ट्रैफिक नियमों के कार्यकर्ता चूक करता एचडीएफसी बैंक की ऑनलाइन भुगतान सुविधा के माध्यम से जुर्माना अदा कर सकते हैं। अब बात आती है सुब्रमण्यम शर्मा की, तो लार्सन एंड टर्बो यानी एल एंड टी के बोर्ड ने सुब्रमण्यम शर्मा को कार्यकारी निदेशक के रूप में शामिल करने का निर्णय लिया है। शर्मा बोर्ड पर एक गैर कार्यकारी निदेशक पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक एल एंड टी यानी हाइड्रोकार्बन एंड इंजीनियरिंग के सीईओ एंड एमडी हैं। इसके अलावा एल एंड टी क्या एल एंड टी ने एस बी देसाई और टी माधव दास को बोर्ड में शामिल करने का फैसला किया है। अपनी नई भूमिका में शर्मा को पूर्णकालीन निदेशक के रूप और वरिष्ठ कार्यकारी उपाध्यक्ष के रूप में नामित किया जाएगा। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर छः से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में विश्व की प्रमुख खेल प्रसारण उत्पादन कंपनी सनसेट प्लस वाइन को किस खेल के लिए मेजबान प्रसारक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये किस खेल को किया गया? ये किया गया बर्मिंघम 2022 राष्ट्रीय राष्ट्रमंडल खेल। दुनिया की अग्रणी खेल प्रसारण कंपनी सनसेट प्लस वाइन को बर्मिंघम 2022 राष्ट्रमंडल खेलों के लिए मेजबान प्रसारक के रूप में नियुक्त किया गया है। समझौते में खेल के हर पहलू को पूर्ण सेवा वितरण शामिल है, जिसमें पिछले राष्ट्रमंडल खेलों की तुलना में अधिक खेल कवरेज शामिल है। सनसेट प्लस वाइन 19 से अधिक, कितने? 19 से अधिक खेलों के लाइव कवरेज को फिल्माने के लिए जिम्मेदार होगा। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सात से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। और हम आपको बता दें इसकी जो Pdf है वो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसकी लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दी है। और आज का जो टारगेट है वो है हंड्रेड लाइक का। तो आप सभी से निवेदन है कि हंड्रेड लाइक का टारगेट जरूर पूरा कीजिए और वीडियो को लास्ट तक जरूर देखा करें। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में 2020 के प्रतिष्ठित infra business leader of the year पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो ये किसे किया गया है? ये किया गया है वेद प्रकाश दुदेजा को। किसे? वेद प्रकाश दुदेजा। रेल भूमि विकास प्राधिकरण यानी आर एल डी ए उपाध्यक्ष वेद प्रकाश दुदेजा को हाल ही में 2020 के लिए प्रतिष्ठित infra business leader of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उन्हें rail infra and mobility business digital award यानी R I M B D A द्वारा सम्मानित किया गया। आर एल डी ए रेल मंत्रालय के तहत एक वैधानिक प्राधिकरण है जो वाणिज्यिक उपयोग के लिए खाली रेलवे भूमि के विकास के लिए जिम्मेदार है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर आठ से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड का अंतरिम मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ किसे नियुक्त किया गया? तो ये किसे किया गया? ये किया गया है किसे? हेमांग अमीन को। किसे? हेमांग अमीन को। इंडियन प्रीमियर लीग के मुख्य कार्यकारी अधिकारी या परिचालन अधिकारी हेमांग अमीन को भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड का अंतरिम मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ नियुक्त किया गया है। सीईओ पद से इस्तीफा देने वाले राहुल जौहरी, किसने? राहुल जौहरी ने अपना पद से इस्तीफा दिया है और उनकी जगह पर हेमांग अमीन को नियुक्त किया गया है या इन्होंने पदभार संभाला है। अब ये राहुल जौहरी अब बीसीसीआई के साथ नहीं है। पदाधिकारी एक पूर्णकालिक प्रतिस्थापन की तलाश में होंगे, जिसके लिए प्रक्रिया एपेक्स काउंसिल की बैठक में तय की जाएगी। किसमें की जाएगी? ये की जाएगी एपेक्स, एक एपेक्स काउंसिल होती बैठेगी, उसमें ये तय की जाएगी। अब बात आती है बीसीसीआई की, तो बीसीसीआई के बारे में जान लेते हैं। बीसीसीआई का फुल फॉर्म है इंडियन क्रिकेट काउंसिल बोर्ड और इसकी जो अध्यक्ष वर्तमान वो है सौरभ गांगुली और बीसीसीआई का मुख्यालय वो है मुंबई में। स्थापना हुई थी बीसीसीआई की दिसंबर 1928 में। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर नौ से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में फुटबॉल क्लब मोहन बागान द्वारा 2020 में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो ये किसे किया जाएगा? ये किया जाएगा इनमें से सभी को। इसमें जो ऑप्शन मिस्टेक हो गया है इसमें हम Pdf में सही कर देंगे। इसका जो सही आंसर वो इनमें से सभी, अशोक कुमार, प्रणब गांगुली, मनोरंजन पोरेल।
अशोक कुमार हॉकी की स्थापना के दिवस पर फुटबॉल क्लब मोहन बागान द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा इनको, अशोक कुमार जो कि हॉकी की स्थापना दिवस के रूप में। और प्रणब गांगुली जो कि फुटबॉल और मनोरंजन पोरेल जो कि एथलेटिक्स हैं को उनके साथ लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी मिलेगा, इनके साथ इन लोगों को भी मिलेगा। वर्ष 2020 के लिए मोहन बागान रत्न गुरबख्श सिंह और पलाश नंदी को प्रस्तुत किया जाएगा। मोहन बागान कोलकाता भारत में स्थित एक प्रमुख भारतीय बहुखेल क्लब है। इसकी स्थापना अठारह सौ नवासी में हुई थी। कब हुई थी? अठारह सौ नवासी में। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 10 से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में राजनयिक हेमंत हरिश्चंद्रन या हरिश्चंद्र कोटालवार को किस देश का अगला भारतीय राजदूत नियुक्त किया गया है? तो ये किस देश का नियुक्त किया गया? ये किया गया है चेक गणतंत्र का। किसका? चेक गणतंत्र का। राजनयिक हेमंत हरिश्चंद्र कोटालवार को चेक गणराज्य में अगले भारतीय राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। उनकी नियुक्ति की घोषणा विदेश मंत्रालय द्वारा की गई थी। कोटालवार वर्तमान में राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद सचिवालय यानी एन एस सी एस, क्या एन एस सी एस में प्रतिनियुक्ति पर नियुक्त सचिव के रूप में कार्यरत हैं। वह शीघ्र ही कार्यभार ग्रहण करेंगे। अब बात आती है चेक गणराज्य की, तो चेक गणराज्य की राजधानी वो है प्राग, मुद्रा है चेक क्राउन, राष्ट्रपति है मिलोस ज़ेमन और राष्ट्रीय खेल है फुटबॉल। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 11 से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद यानी ई सी ओ एस ओ सी के उच्च स्तरीय खंड के समापन समारोह को कौन संबोधित करेगा? तो ये कौन करेगा? ये करेगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 17 जुलाई, कब? 17 July 2020 को संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद यानी ई सी ओ एस ओ सी के अध्यक्ष उच्च स्तरीय खंड के समापन समारोह को संबोधित करेंगे। भारत में सुरक्षा परिषद में एक गैर स्थायी सदस्य के रूप में अपनी जगह बनाए रखने के बाद वह संयुक्त राष्ट्र में प्रधानमंत्री मोदी का पहला भाषण होगा। 1945 में गठन के बाद से इस वर्ष परिषद की पचहत्तरवीं वर्षगांठ है। कितनी है? पचहत्तरवीं वर्षगांठ है 1945 के बाद। और इसका बात आती है ई सी ओ एस ओ सी, तो इसका जो हेडक्वार्टर है, मुख्यालय स्थान न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क संयुक्त राष्ट्र अमेरिका। और यहाँ के जो प्रमुख हैं वो है मोना जूल।
और स्थापना हुई थी 1945 में। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 12 से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में भारतीय रेलवे ने कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए एक पोस्ट कोविड कोच विकसित किया है। इसे कहाँ डिजाइन किया गया है? तो इस कहाँ किया गया है? ये किया गया है कपूरथला रेल कोच फैक्ट्री में। भारतीय रेलवे ने कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए एक पोस्ट कोविड कोच विकसित किया है। इस कोच को कोविड मुक्त यात्रा के लिए हैंड फ्री सुविधाओं, तांबे से लिपटे हैंडरेल और लेचेस प्लाज्मा वायु शोधन और टाइटेनियम डी ऑक्साइड कोटिंग के साथ बनाया गया है। यह कोविड नाइन्टीन के प्रसार को रोकने के लिए कपूरथला की रेल कोच फैक्ट्री द्वारा डिजाइन किया गया है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह से इतनी जानकारी मिलती है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि कपूरथला रेल कोच फैक्ट्री ने इसे डिजाइन किया है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में July 2020 में जारी प्रज्ञातया दिशा निर्देश किससे संबंधित है? तो ये किससे संबंधित है? ये है डिजिटल शिक्षा से। मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने कोविड महामारी के बीच स्कूल द्वारा संचालित ऑनलाइन कक्षाओं के लिए दिशा निर्देशों की घोषणा की है। मानव संसाधन विकास मंत्री कौन? रमेश पोखरियाल। रमेश पोखरियाल ने निशंक ने 14 July 2020 को, कब? 14 July 2020 को डिजिटल शिक्षा पर प्रज्ञातया दिशा निर्देश आभासी तौर पर जारी किए और हमने आपको इसके बारे में बताया था, ये बताया था हमने 15 जुलाई की वीडियो में। तो अगर आपको डिटेल में पढ़ना हो तो वो पुरानी वीडियो आप देख सकते हैं। दिशा निर्देश में छात्रों के लिए स्क्रीन टाइम पर एक उच्च सीमा की सलाह दी गई है। पूर्व प्राथमिक छात्रों के लिए ऑनलाइन कक्षाएं दिन में 30 मिनट से अधिक नहीं होनी चाहिए। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 14 से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में किस देश ने अपनी कंपनियों को चीनी दूरसंचार कंपनी हुआवे, इसमें हुआवे होना चाहिए, हुआवे 5G उपकरण पोस्ट करने पर प्रतिबंध लगा दिया है। तो ये किस देश ने लगा दिया? ये लगा दिया है यूके ने। किसने? यूके ने। ब्रिटेन ने अपनी कंपनियों को चीनी दूरसंचार हुआवे से 5G उपकरण सोर्स करने पर प्रतिबंध लगा दिया है। यह कदम ब्रिटेन द्वारा ऐसे किसी भी कार्रवाई के लिए बीजिंग की धमकी के बावजूद आता है। नए दिशा निर्देशों में ब्रिटिश दूरसंचार ऑपरेटरों के लिए 2027 तक, कब? 2027 तक चीनी दूरसंचार कंपनी द्वारा आपूर्ति किए गए सभी 5G से संबंधित उपकरण को हटाना अनिवार्य होगा। अब बात आती है ब्रिटेन की, तो ब्रिटेन के बारे में जान लेते हैं। ब्रिटेन की जो राजधानी वो है लंदन। यहाँ की मुद्रा है पाउंड स्टर्लिंग। यहाँ के प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन। और ब्रिटेन का जो राष्ट्रीय खेल है वो है क्रिकेट। तो दोस्तों एक क्वेश्चन नंबर पंद्रह से इतनी जानकारी मिलती है। और ये रहा आज का Current Affairs. और हमने कल आपको एक क्वेश्चन दिया था, उसका आंसर देख लेते हैं। हाल ही में अखिल भारतीय बाघ अनुमान 2018 के चौथे चक्र के अनुसार भारत में कितने बाघ हैं? तो भारत में है दो हज़ार नौ सौ सड़सठ बाघ। इसका बहुत से लोगों ने आंसर सही दिया, बहुत से लोगों ने गलत भी दिया। तो जिन लोगों ने गलत दिया उन लोगों से निवेदन करते हैं कि दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। इसलिए बोलते हैं कि आप पूरे क्वेश्चन पढ़ें, क्योंकि जो हम पंद्रह क्वेश्चन बताते हैं उनको हम बहुत कंप्रेस करके बहुत मेहनत से ढूंढ कर करते हैं। तो आपसे निवेदन है लास्ट तक इसलिए बोलते हैं। अब कुछ लोगों ने गलत दिया तो उन लोगों से हमने पर्सनली मैसेज किया कि भाई इन वीडियो को लास्ट तक जरूर देखा करो। और Pdf तो हम आपको अवेलेबल करा देते हैं, तो Pdf भी नहीं पढ़ रहे हैं आप लोग, तो आगे से गलती ना हो आपसे यही उम्मीद करते हैं। और हम कल के लिए आपको क्वेश्चन देते हैं, उसका आंसर आप देख लेना। हाल ही में विधु पी नायर को भारत के अगले राजदूत के रूप में किस देश में नियुक्त किया गया है? तो इसका जो भी आंसर हो इसका आंसर आप ज़रूर देना, चाहे गलत दो या सही दो। ऐसा नहीं कि हमने गलत बोला कुछ लोगों का तो वो आंसर ही ना दे। तो आंसर आपसे जैसा बने वैसा दीजिए। और ज़्यादातर कोशिश कीजिए कि लास्ट तक ज़रूर देखें, Pdf भी पढ़ते जाएँ साथ साथ और रिवाइज भी करते जाएँ Current Affairs को। और इसकी जो हम मंथली वीडियो बना देंगे वो हम जुलाई के लास्ट में बनाएंगे। तो क्वेश्चन हमने टाइप कर लिए हैं, उनको बस वीडियो बनाना बाकी है। और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।